नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है क्योंकि नवंबर 2021 के महीने में आ चुकी है बम्पर भर्तियां। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए सरकारी नौकरी की जानकारी लेकर आए हैं जो कि लगभग डेढ़ लाख पदों पर बम्पर भर्ती है। दोस्तों, post office, railway, SSC, bank, police, army, इन सभी सरकारी विभागों की तरफ से बम्पर भर्तियां आ चुकी है। दोस्तों, अगर आपका सपना है केवल आपको सरकारी नौकरी ही पानी है तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। जी हां दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार आपको इस साल 2021 में मिलेगी एक सरकारी नौकरी। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, हम आपको संपूर्ण भर्तियों की जानकारी देने वाले हैं। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। रोजाना इसी प्रकार नई भर्तियों की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए नवंबर 2021 की महाभर्तियों की जानकारी लेकर आए हैं। दोस्तों, ये जो भर्तियां निकाली जा रही है, संपूर्ण भारत से भर्तियां निकाली जा रही है, यानी कि भारत के किसी भी राज्य या किसी भी जिले में आप रहते हैं दोस्तों, तो आप सभी अभ्यर्थी आवेदन करने योग्य हैं। आवेदन जरूर कीजिएगा। महिला और पुरुष, लड़के और लड़कियां, सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों, इन भर्तियों के लिए कुछ भर्तियों में आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होने वाली है, बिल्कुल सीधी भर्ती के माध्यम से भी आपको सरकारी नौकरी मिल सकती है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि बिना परीक्षा के भी आपको एक सरकारी नौकरी मिल जाए तो वो भर्तियां भी आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए सीधा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं, जहां पर हम आपको नवंबर 2021 की महीने की तमाम भर्तियों की संपूर्ण जानकारी देंगे एक एक करके। तो दोस्तों, अधिक जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर Sarkari Today News dot com पर। दोस्तों, आज ही हमारी वेबसाइट पर जाएं और आवेदन करें। आप चाहें तो हमारी वेबसाइट को गूगल में भी सर्च कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप गूगल में सर्च करेंगे, आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप कक्षा आठवीं पास हैं, दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं, स्नातक पास हैं, किसी भी विषय के अंतर्गत, चाहे आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस में या बीबीटेक, तो आप सभी अभ्यर्थी आवेदन करने योग्य होंगे इन भर्तियों के लिए। एक एक करके आपको 10 भर्तियों की जानकारी देंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, बट आपको पूरा अंत तक देखना होगा। आपके लिए काफी महत्वपूर्ण वीडियो है क्योंकि आप सभी के लिए सरकारी नौकरी की अपडेट है। दोस्तों, हम आ चुके हैं सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर और हम बात करेंगे नंबर वन भर्ती की। इसके बाद और भी भर्तियां हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के पोस्टल सर्कल यानी कि पोस्ट ऑफिस की नई भर्ती के बारे में, जिसकी सूचना आज ही जारी की गई है। दोस्तों, यहां पर एमटीएस के पद है, शॉर्टिंग असिस्टेंट, पोस्टल असिस्टेंट के पद है, पोस्टमैन और मेलगार्ड के पद है। कुल मिलाकर अठारह पद यहां पर है। चयन प्रक्रिया में केवल मेरिट के आधार पर आपका चयन होगा और सैलरी आपको अठारह हजार से इक्यासी हजार रुपए प्रति माह मिलेगी। उम्र सीमा जो है अठारह से सत्ताईस साल है, आयु सीमा में छूट है सरकार के नियम अनुसार। आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपए है, एससी एसटी पीएच और फीमेल के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा। वहीं योग्यता जो है कक्षा दसवीं से लेकर के बारहवीं और स्नातक पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, इसके आवेदन जो है छह नवंबर से पंद्रह दिसंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों, रेलवे की तरफ से भी दूसरे नंबर की एक और भर्ती निकल कर आ रही है, जो कि आप देख सकते हैं वेस्टर्न रेलवे आरआरसी की तरफ से है, रेलवे रिक्रूटमेंट सेल की तरफ से है। दोस्तों यहां पर भी विभिन्न प्रकार की भर्तियां हैं, जैसा कि आप देखते हैं जूनियर इंजीनियर के पद हैं, टेक्नीशियन के पद हैं, स्टेनोग्राफर के पद हैं और जूनियर ट्रांसलेटर के पद हैं। कुल मिलाकर 80 पदों पर यह भर्ती है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना होगा। संपूर्ण भारत से आवेदन मांगे जा रहे हैं। चयन प्रक्रिया में आपकी लिखित परीक्षा, स्किल टेस्ट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जाम होंगे। सैलरी आपको लेवल दो से लेवल छह तक मिलेगी और उम्र सीमा जो है अठारह से बयालीस वर्ष है। आयु सीमा में छूट है सरकार के नियम अनुसार। और दोस्तों योग्यता जो है कक्षा दसवीं, आईटीआई, डिप्लोमा डिग्री सभी पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। इसके आवेदन जो है बाईस अक्टूबर से इक्कीस नवंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों स्वास्थ्य विभाग की तरफ से आ चुकी है महाभर्ती। जैसा कि आप देख सकते हैं स्टाफ नर्स के पदों पर बंपर भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है 6114 पदों पर। दोस्तों इस भर्ती के लिए केवल आपको ऑनलाइन ही आवेदन करना होगा और चयन प्रक्रिया में यहां पर आपकी एग्जाम होगी, साथ ही साथ आपका इंटरव्यू भी होगा। सैलरी आपको उनतीस हजार आठ सौ रुपए प्रति माह मिलेगी। उम्र सीमा जो है दोस्तों बीस से उनचालीस साल है और आयु सीमा में छूट है। और उम्र यहां पर आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी के लिए दो सौ दस है, एससी एसटी के लिए बिल्कुल फ्री है और पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा। वहीं दोस्तों योग्यता जो है अगर आप यहां पर जीएनएम पास है या फिर अगर आप बीएससी नर्सिंग पास है तो आप सभी अभ्यर्थी आवेदन करने योग्य हैं। तीन नवंबर से अठारह नवंबर तक आप आवेदन कर सकते हैं। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स में भी आ चुकी है नई और बड़ी भर्ती। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस के पदों पर, एलडीसी और क्लर्क के पदों पर, स्टोर कीपर के पदों पर, कारपेंटर के पद हैं, पेंटर के पद हैं, फायरमैन के हैं, कुक के हैं और भी अन्य पद हैं। दोस्तों ये जो भर्ती है इसमें आपकी कोई भी फिजिकल टेस्ट नहीं होगी, यानी कि आपकी दौड़ नहीं होगी, सीधी भर्ती है। आवेदन आपको ऑफलाइन करना होगा। और दोस्तों इस भर्ती के लिए संपूर्ण भारत से सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, महिला और पुरुष। और सैलरी आपको मिलेगी अठारह हजार से पच्चीस हजार रुपए प्रति माह। चयन प्रक्रिया में आपकी केवल परीक्षा होगी, एग्जाम होगा। जॉब लोकेशन संपूर्ण भारत की है। उम्र सीमा जो है अठारह से पच्चीस साल है, आयु सीमा में छूट है सरकार के नियमानुसार। और योग्यता जो है दसवीं कक्षा से लेकर के बारहवीं और स्नातक पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। इसके आवेदन जो है तीस अक्टूबर से उनतीस नवंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों एक और नई भर्ती है जो कि आईबीपीएस की तरफ से है। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं institute of banking personnel selection IBPS की तरफ से आ चुकी है नई भर्ती। पदों की बात करते हैं तो स्पेशलिस्ट ऑफिसर के पद हैं, विभिन्न प्रकार के पद हैं जिसकी संपूर्ण जानकारी आप हमारी वेबसाइट से ले सकते हैं। कुल पदों की संख्या एक हजार आठ सौ अट्ठाईस है, जिसके लिए केवल आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। चयन प्रक्रिया में आपकी लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। जॉब लोकेशन संपूर्ण भारत की है और संपूर्ण भारत से सभी महिला और पुरुष अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। उम्र सीमा जो है बीस से तीस वर्ष है, आयु सीमा में छूट है सरकार के नियमानुसार। और आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी के लिए आठ सौ पचास है, एससी एसटी पीएच के लिए एक सौ पिछहत्तर है और पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा। दोस्तों योग्यता जो है अगर आप स्नातक पास है किसी भी विषय के अंतर्गत तो आप सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। इसके आवेदन जो है तीन नवंबर से तेईस नवंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों बिजली विभाग की तरफ से भी एक और नई भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है। जैसा कि आप देख सकते हैं Uttar Pradesh power corporation limited की तरफ से आ चुकी है एक और नई और सीधी और बड़ी भर्ती। पदों की बात करते हैं तो जूनियर इंजीनियर के पद हैं, असिस्टेंट इंजीनियर के पद हैं। कुल मिलाकर दो पदों पर यह भर्ती की सूचना जारी की गई है, जिसके लिए केवल आप दोस्तों ऑनलाइन ही आवेदन कर सकते हैं और चयन प्रक्रिया में आपकी सीबीटी बेस्ड एग्जाम होगी, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा। सैलरी आपको लगभग पैंतालीस हजार रुपए प्रति माह मिलेगी। उत्तर प्रदेश इंडिया की जॉब लोकेशन है और उम्र सीमा जो है अठारह से चालीस वर्ष है। और यहाँ पर जो है आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी के लिए ग्यारह सौ अस्सी है, एससी एसटी के लिए आठ सौ छब्बीस है और पीएच के लिए बारह है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा। योग्यता जो है अगर आप डिप्लोमा डिग्री पास है तो आप सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है बारह नवंबर से दो दिसंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों डीआरडीओ की तरफ से भी एक और नई और सीधी भर्ती आ चुकी है, जैसा कि आप देख सकते हैं defence research and development organisation यानी कि डीआरडीओ की तरफ से एक नई भर्ती की सूचना जारी की गई है। पदों की बात करते हैं तो जूनियर रिसर्च फेलो यानी कि जेआरएफ के पद हैं और रिसर्च एसोसिएट यानी कि आरए के पद हैं। अप्लाई केवल आपको दोस्तों ऑनलाइन ही करना होगा ईमेल आईडी के माध्यम से। संपूर्ण भारत के सभी अभ्यर्थी महिला और पुरुष आवेदन कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। चयन प्रक्रिया में केवल आपका इंटरव्यू होगा। सैलरी आपको इकतीस हजार से चौपन हजार रुपए प्रति माह मिलेगी। वहीं उम्र सीमा जो है अधिकतम पैंतीस वर्ष है और आवेदन शुल्क जो है दोस्तों बिल्कुल फ्री है, निःशुल्क है सभी अभ्यर्थियों के लिए। योग्यता जो है दोस्तों अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट पास है तो आप आवेदन कर सकते हैं। कुल पदों की संख्या बारह है। आवेदन जो है यहां पर तीस नवंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों एक और नई और बम्पर भर्ती आ चुकी है क्लर्क के पदों पर, जो कि पी ट्रिपल एस बी की तरफ से है। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप देखते हैं दो हज़ार सात सौ नब्बे पदों पर यह लगभग भर्ती है। क्लर्क के पद हैं, आईटी क्लर्क के पद हैं, अकाउंटेंट क्लर्क के पद हैं। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना होगा। चयन प्रक्रिया में आपकी लिखित परीक्षा और टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। सैलरी आपको उन्नीस हजार नौ सौ रुपए पर मंथ मिलेगी। जॉब लोकेशन संपूर्ण पंजाब की रहेगी और उम्र सीमा जो है अठारह से सैंतीस वर्ष है। और यहाँ पर आवेदन शुल्क जो है जनरल के लिए एक हजार है, एससी बीसी ईडब्ल्यूएस के लिए ढाई सौ है, एक्स सर्विसमैन के लिए दो सौ है और पीएच के लिए ढाई सौ है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा। योग्यता जो है दोस्तों अगर आप यहाँ पर स्नातक पास हैं किसी भी विषय के अंतर्गत तो आप सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है अठारह नवंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों इंडियन ऑयल यानी कि आईओसीएल की तरफ से भी एक और नई और बम्पर भर्ती आ चुकी है। जैसा कि आप देख सकते हैं ट्रेड अप्रेंटिस के पद हैं, अटेंडेंट ऑपरेटर के पद हैं, टेक्नीशियन अप्रेंटिस के पद हैं, सेक्रेटरी असिस्टेंट के पद हैं, अकाउंटेंट के पद हैं और डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद हैं। कुल मिलाकर एक हजार नौ सौ अड़सठ पदों पर यह बड़ी भर्ती है, जिसके लिए केवल आपको दोस्तों ऑनलाइन ही आवेदन करना होगा। संपूर्ण भारत से सभी महिला और पुरुष अभ्यर्थी आवेदन करने योग्य हैं। उम्र सीमा जो है अठारह से चौबीस वर्ष है। आयु सीमा में छूट है सरकार के नियमानुसार। और योग्यता जो है दोस्तों दसवीं कक्षा से लेकर के बारहवीं, आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री सभी पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है बारह अक्टूबर से बारह नवंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों एक और नई और सीधी बड़ी भर्ती है जो कि आप देख सकते हैं Jammu and Kashmir services selection board की तरफ से है। सब इंस्पेक्टर यानी कि एसआई के पदों पर यह बम्पर भर्ती है। आठ सौ पद यहां पर जारी किए गए हैं, जिसके लिए केवल आप दोस्तों ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। चयन प्रक्रिया में आपकी लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा आपका, उसके बाद मेडिकल एग्जाम होगा। दोस्तों यहां पर सैलरी आपको मिलेगी पैंतीस हजार नौ सौ से एक लाख तेरह हजार पांच सौ रुपए प्रति माह। और उम्र सीमा जो है यहां पर अधिक जानकारी के लिए नोटिफिकेशन को आप ध्यान से पढ़िएगा। और यहां पर आवेदन शुल्क जो है अदर्स के लिए पांच सौ पचास से एससी एसटी के लिए चार सौ है और पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा।
वहीं दोस्तों योग्यता जो है, अगर आप स्नातक पास हैं किसी भी विषय के अंतर्गत तो आप सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। इसके आवेदन जो है 10 नवंबर से 10 दिसंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। वहीं दोस्तों अब बात करते हैं एक और नई भर्ती की जो है बिजली विभाग की तरफ से, यानी कि Chhattisgarh state power holding company limited की तरफ से आ चुकी है नई भर्ती। डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी कि डीईओ की पदों पर यह बड़ी भर्ती है जो कि कुल मिलाकर 400 पदों पर भर्ती है। आवेदन केवल आपको दोस्तों ऑनलाइन करना होगा। सैलरी आपको उन्नीस हजार आठ सौ से बासठ हजार छह सौ रुपए प्रतिमाह मिलेगी और उम्र सीमा जो है अठारह से चालीस वर्ष है। आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी के लिए सात सौ है, एससी एसटी के लिए पांच सौ है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा। वहीं दोस्तों योग्यता जो है, अगर आप डिप्लोमा या डिग्री पास हैं तो आप सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। इसके आवेदन जो है आप देख सकते हैं ग्यारह नवंबर तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आज ही हमारी वेबसाइट पर जाएं। इन भर्तियों के अलावा और भी बम्पर भर्तियां आ चुकी है जिनकी संपूर्ण जानकारी आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट से ले सकते हैं, Sarkari Today News dot com से। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।